नमस्कार, मैं डॉक्टर आस्था जैन, fertility expert, Neelkanth hospital, Jaipur centre. आज के समय में कैंसर के केसेस में अत्यधिक बढ़ोतरी हो रही है। यह सभी एज ग्रुप को प्रभावित कर रहा है, जैसे कि बड़े, बूढ़े, बच्चे या जवान, और इसका सीधा सीधा प्रभाव मनुष्य की फर्टिलिटी पर, पर पड़ता है। तो आइए आज हम बात करेंगे कि कैंसर या उसका ट्रीटमेंट किस प्रकार से फर्टिलिटी को अफेक्ट करता है और कैंसर के पेशेंट्स अगर मातृत्व का सुख प्राप्त करना चाहते हैं तो वह किस प्रकार से कर सकते हैं। अक्सर कैंसर के ट्रीटमेंट में बहुत बड़ी बड़ी सर्जरीज की जाती हैं, कीमोथेरेपी दी जाती है या रेडियोथेरेपी दी जाती है, जिससे महिलाओं की और पुरुषों की अंडा बनाने की क्षमता या शुक्राणु बनाने की क्षमता कम हो जाती है या पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है। तो ऐसे में हमारी सलाह यह होती है कि आप आपका कैंसर का ट्रीटमेंट स्टार्ट करवाने के पहले किसी फर्टिलिटी एक्सपर्ट से मिलें और अपने अंडे, एग या स्पर्म या एम्ब्रियोज को फ्रीज करवा करके रखवा दें, जिससे कि आप जब कैंसर मुक्त हो जाएं या जब आप कैंसर फ्री हो जाएं, उस वक्त आप इन अंडों को या शुक्राणुओं को या भ्रूणों को इस्तेमाल करके माता-पिता बनने का सुख प्राप्त कर सकें। इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है एक्ट्रेस लीजा रे, जिन्हें कि मल्टीपल माइलोमा यानी कि ब्लड कैंसर की बीमारी थी, जिन्होंने अपने एग्स को फ्रीज करवाया और कैंसर फ्री होने के बाद में इन एग्स को इस्तेमाल करके मातृत्व का सुख प्राप्त किया और आज वह दो ट्विंस डॉटर की माँ है। तो इसीलिए अगर आप इस बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं तो आज ही तुरंत अपने फर्टिलिटी एक्सपर्ट से आकर के मिलें।